Bismillahirrahmanirrahim. My name is Muhammad Amir Bashir. Today I am here you to teach physics lecture number 5 stopwatch measuring cylinder and significant figures. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, bell icon के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर न्यू अपडेट आपको मिल सके। Stop watch ऐसी डिवाइस जो किसी भी इवेंट के टाइम इंटरवल को फाइंड करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। अब इवेंट क्या हो सकता है? सबसे पहले इवेंट का जानना ज़रूरी है। हम इवेंट किसे कहते हैं? हमारे हाथ में एक बॉल है, हमने बॉल को फेंकना है, हमने टारगेट सेट किया हुआ है कि हमने बॉल को वहाँ तक पहुँचाना है। जैसे हम बॉल को फेंकेंगे और जब तक टारगेट तक बॉल जाएगी, फेंकने से टारगेट तक हिट करने तक जो ड्यूरेशन होगा, जो टाइम इस्तेमाल होगा, हम उसको इंटरवल कहेंगे। हम स्टॉप वॉच को लेंगे, स्टॉप वॉच को ऑन करेंगे, बॉल को फेंक देंगे, जैसे बॉल वहाँ टारगेट तक पहुँचेगी स्टॉप वॉच को स्टॉप कर देंगे। तो जितना टाइम स्टॉप वॉच के ऊपर रिकॉर्ड हुआ होगा तो हमारे पास वो क्या कहलाएगा, टाइम इंटरवल कहलाएगा। Stopwatch is used to measure the time interval of the event. मतलब ऐसी डिवाइस जो किसी भी इवेंट्स के दरमियान में टाइम को मेजरमेंट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। स्टॉप वॉच की दो इकसाम होती हैं। There are two types of stopwatch. There are two types of stopwatch, mechanical and digital stopwatch. इन दोनों के दरमियान में डिफरेंस क्या है मैकेनिकल और डिजिटल के बारे में? Mechanical stopwatch can measure the interval up to minimum 0.1 second and digital stopwatch commonly used in laboratories can measure a time interval as small as 1 over 100 second or is equal to 0.01 second. दोनों बेसिकली स्टॉप वॉच के तौर पर इस्तेमाल की जाती हैं, लेकिन इनमें जो बेसिक डिफरेंस है वो टाइम इंटरवल का है। मैकेनिकल के अंदर 0.1 सेकंड तक टाइम इंटरवल को मिनिमम को जो हम फाइंड कर सकते हैं, और डिजिटल के अंदर हम उससे भी कम इंटरवल का 0.01 सेकंड का जो टाइम इंटरवल है वो भी फाइंड कर सकते हैं। तो आजकल जो हम इस्तेमाल करते हैं वो डिजिटल स्टॉप वॉच है जो हम इस्तेमाल करते हैं। हम स्टॉप वॉच को कैसे यूज़ कर सकते हैं? A mechanical stopwatch has a knob that is used to wind the spring that powers the watch. It can also be used to a start button and reset button. अब दो बटन है इसके ऊपर, स्टार्ट बटन होगा और एक रीसेट बटन होगा। रीसेट ये होगा कि हम उसके ऊपर जो ऑलरेडी टाइम इंटरवल लिया गया था हम उसको ज़ीरो करेंगे, ठीक है, उसको स्टार्ट करेंगे, then उनको स्टॉप करेंगे, तो इवेंट का हम टाइम फाइंड कर सकते हैं।
The, the watch start when the knob is pressed one. जब हम नॉब को प्रेस करेंगे तो टाइम की वर्किंग शुरू हो जाएगी। जब हम सेकंड टाइम इसको प्रेस करेंगे तो वो स्टॉप हो जाएगी। और इसी तरह से हम क्या करेंगे, आ, थर्ड बार जब हम उसको करने जाएंगे तो सबसे पहले हम उसको क्या करेंगे, ज़ीरो पोजीशन पे लेके आएंगे और फिर इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसका टाइम इंटरवल फाइंड कर सकते हैं। अब डिजिटल Stop watch को indicate the time lapsed as the start stop button is pressed, मतलब इन बटन्स को रीअरेंज करने से हम इसको इजीली क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। Next topic is measuring cylinder. Measuring cylinder basically जो हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी चीज़ का वॉल्यूम फाइंड करने के लिए। देखिए हमारे पास एक पत्थर है, इरेगुलर शेप में है, हम उसकी मेजरमेंट नहीं ले सकते, तो हम उसकी मेजरमेंट कैसे करेंगे? अब उसके लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं वो measuring cylinder करते हैं। हम एक सिलेंडर लेंगे जिसके अंदर लिक्विड फिल करेंगे, हम वाटर फिल कर लेंगे, क्योंकि सिलेंडर के ऊपर हम क्या करते हैं, उसके ऊपर नंबरिंग्स होती हैं मिलीमीटर की, ज़ी-, ज़ीरो से लेकर 200 का होता है, इससे अबव भी हो सकता है। तो हम एक ऐसा करेंगे, 100 मिलीलीटर का उसके अंदर वाटर फिल कर लेंगे, देन उस पत्थर को उठा के उसके अंदर डाल देंगे, फिर से हम उसकी रीडिंग लेंगे। अब लास्ट वाली रीडिंग जो ली है, फर्स्ट वाली रीडिंग से हम उसको माइनस कर देंगे। अगर फर्ज करें फर्स्ट रीडिंग 100 थी, लास्ट वाली 125 थी, तो हम 125 लास्ट वाली में से फर्स्ट को माइनस करेंगे, 125 माइनस 100 इज इक्वल टू 25। जो हमारे पास मेजरिंग आई है 25 मिलीलीटर, तो ये हमारे पास क्या है, उस पत्थर की क्या है, हम लंबाई फाइंड कर सकते हैं, हम उसको मेजरमेंट कर सकते हैं कि जो उसके मेजरमेंट है वो कितनी है, 25 मिलीलीटर है। A measuring cylinder is a glass or a transparent plastic cylinder, या तो गिलास का या प्लास्टिक का ट्रांसपेरेंट सिलेंडर होता है। It has a scale along, मतलब उसके ऊपर स्केल्स होते हैं वॉल्यूम के, मिलीमीटर में होते हैं। फिर हम क्या करते हैं, डिफरेंट कैपेसिटी होती है, 100 मिलीलीटर तो लेकर 100 मिलीलीटर से लेकर 2500 मिलीलीटर तक की क्या होती है, इनके अंदर कैपेसिटी होती है। हम इसको करते हैं किसी भी चीज़ का volume, they are use to measure the volume of a liquid or a powdered substance. Powdered substance मतलब ऐसा सब्सटेंस जिनको हम एक्यूरेटली मेजरमेंट नहीं कर सकते, तो हम उसको इसलिए डरते हैं। Let's suppose हमारे पास कोई पाउडर है, हमने उसकी मेजरमेंट करनी है, तो हम उसको भी क्या करेंगे, measuring cylinder में इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और हमारे पास स्टोन है, उसकी मेजरमेंट लेनी है, तो हम उसको भी क्या करेंगे, measuring cylinder की मदद से इसको फाइंड कर सकते हैं। It is also to use find the volume of the irregular shape solid और insoluble in a liquid by the displacement method. क्या करते हैं कि वो वाली शेप, वो वाला ऑब्जेक्ट जिसकी जो शेप है इरेगुलर है, हम ना उसकी हमें कोई लेंथ इक्वल है, ना ही कोई उसकी विड्थ इक्वल है, और फिर हम उसको उसको मेजर करने के लिए हम क्या करते हैं, measuring cylinder को इस्तेमाल करते हैं। This solid is lowered into the measuring cylinder containing the water liquid. हम क्या, हमने क्या करना है, इस सिलेंडर के अंदर वाटर को फिल करेंगे, the level of the water liquid rise, तो इसका वॉल्यूम राइज हो जाएगा। फिर हमने क्या करना है, उसके मेजरमेंट को नोट करते जाना है। सेकंड में से फर्स्ट मेजरमेंट को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो हम इस तरह से क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज़ की ऑब्जेक्ट की वॉल्यूम फाइंड कर सकते हैं। और किसी भी चीज़ की वॉल्यूम फाइंड करने के लिए हमारे पास बेस्ट वे ये होना चाहिए, हमारे पास करेक्शन पोजीशन होनी चाहिए, आई साइड और आई की पोजीशन, और जहाँ पे लेवल ऑफ द वाटर है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, सेम और इक्वल होना चाहिए, तब जाके हम accurate. In the first place कि हम इस सिलेंडर के अंदर देखें हमारी पोजीशन इनकरेक्ट है, सेकंड के अंदर आप ऑब्जर्व करेंगे तो बिल्कुल एक्यूरेट है, तो हम इस तरह से इसकी बिल्कुल एक्यूरेशन वे में क्या कर सकते हैं, मेजरमेंट कर सकते हैं। The last topic is significant figures. The value of the physical quantity is expressed by the number followed by the some suitable units. मतलब किसी भी वैल्यू को हम एक्सप्रेस करते हैं तो उसको यूनिट से करते हैं। Every measurement of the quality is an attempt to find the true value. हम किसी भी चीज़ को मेजरमेंट करने के लिए चाहते हैं कि उसको एक्यूरेट और सही तरह से मेजरमेंट कर सकते हैं। जो एक्यूरेसी है मेजरमेंट की वो डिपेंड करती है तीन फैक्टर्स के ऊपर। ये क्वेश्चन बन सकता है, on which factor of accuracy measuring cylinder can depends upon. तो हम लिखेंगे देर आर थ्री फैक्टर्स। तो वो तीन फैक्टर कौन कौन से हैं वो डिस्कस करते हैं। अब वो तीन फैक्टर्स क्या हैं? The quality of the measuring instrument, कि देखें हमने उसकी क्वालिटी भी तो चेक करनी है मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की, कि जिसकी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के वो वाला आला जिसकी वजह से मेजरिंग करेंगे उसकी क्वालिटी क्या है, number one. Number two, the skills of the observer, कि जो ऑब्जर्व करने वाला है वो किस हद तक जाके उसको ऑब्जर्व करेगा। ठीक है, जैसे कि हमने लास्ट मैंने पीछे आपको बताया कि हम इनकरेक्ट वे में कैसे मेजर कर सकते हैं, करेक्ट वे में कैसे, तो वो स्किल्स बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। Number three, numbers of the observation made, कि हम इसकी मदद से किस हद तक क्या कर सकते हैं, एक्यूरेसी फाइंड कर सकते हैं, करेक्ट वे में फाइंड कर सकते हैं। तो ये तीन फैक्टर्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आ सकता है, इसको मेमोराइज कर लें। significant figures के कुछ रूल्स हैं। The following rules are helpful to identifying the significant figures. देखें significant figures को फाइंड करने के लिए कुछ रूल्स हैं हमारे पास। अगर हम ये रूल्स को मेमोराइज कर लेंगे तो ये हमारे लिए क्या हो जाएगा, और आसान हो जाएगा। Number one, Non zero digit are always significant. Non zero का मतलब है कोई ना कोई वैल्यू रखता हो। 1235, ये हमारे पास क्या है, नॉन जीरो डिजिट है जो हमेशा ऑलवेज सिग्निफिकेंट, मतलब किसके अंदर कितने डिजिट है, चार। Its significancy is 4। Zero between the two significant figures are also significant. दो नंबर्स के दरमियान में अगर ज़ीरो आ जाता है, मतलब 2035, तो ये भी हमारा सिग्निफिकेंट कहलाएगा। Final or ending zero are the right in the decimal fraction are significant. अगर फाइनल ज़ीरो है और एंडिंग ज़ीरो है राइट साइड में, डेसिमल पॉइंट से पहले है, तो देन ये हमारे पास क्या कहलाएगी, significant figures कहलाएगी। कैसे देखते हैं जरा जी। ये मैंने देखे पहले उसने कंडीशन में क्या था कि सारे नॉन ज़ीरो हों, तो ये हमारे पास सिग्निफिकेंट कहलाएगा। नंबर टू उसने कहा था अगर नंबर के दरमियान में ज़ीरो है तो तब भी वो क्या होता है, सिग्निफिकेंट होता है। अगर फाइनल और एंडिंग ज़ीरो है तब भी वो क्या कहलाएगा, हमारे पास सिग्निफिकेंट कहलाएगा। तीन कंडीशनें यहाँ हमें अच्छे तरीके से समझ आ गई हैं। फिर zero written on the left side of the decimal point for the purpose of spacing decimal point are not significant. कहता है अगर हम ज़ीरो को स्पेस बढ़ाने के लिए लिखेंगे लेफ्ट साइड पे, देन वो सिग्निफिकेंट नहीं होगा। कैसे? जिस तरह से अगर इस नंबर के अंदर मैं ज़ीरो को पहले ऐड कर दूं तो zero is not a significant, क्योंकि ये हमने स्पेस बढ़ाने के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। या इसके ऊपर कर लें, या इधर लगा लें, या इस नंबर के ऊपर कर लें, तो तब भी हमारे पास ये क्या कहलाएगा, नॉन सिग्निफिकेंट कहलाएगा। फोर रूल हो गए। रूल नंबर फाइव कहता है ना whole number that end is one or more zeros with the decimal point, these zero may or may not be significant in such a cases. देखें कहना ये चाह रहा है अगर हमारे पास होल नंबर में डेसिमल पॉइंट में, अ, नंबर है तो वो सिग्निफिकेंट हो भी सकता है और सिग्निफिकेंट नहीं भी हो सकता। हो सकता है तो कैसे हो सकता है हम ये देखते हैं, और नहीं हो सकता तो कैसे नहीं हो सकता ये भी देखते हैं। जी देखिएगा इस नंबर में, अगर इस नंबर में ये decimal point zero four five, this is a significant, ये हमारे पास क्या कहलाएगा, सिग्निफिकेंट कहलाएगा। अगर हम एक और ज़ीरो लगा दें, this zero increase the capacity, not a significant. इस ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं है, इसको ऐसे लिख लें तब भी इसकी वही वैल्यू रहेगी। अगर इसके साथ दो तीन ज़ीरो लगा दें तब भी इसकी वही वैल्यू रहेगी, लेकिन ये तीनों ज़ीरो सिग्निफिकेंट में नहीं ऐड होंगी। तो हमें यहाँ से ये पता चला अगर इस कंडीशन में ज़ीरो है तो then ये सिग्निफिकेंट है, अगर हमें इस कंडीशन में ज़ीरो आ गई तो ये क्या कहलाता है, नॉन सिग्नि नॉन सिग्निफिकेंट कहलाता है। Locate the position value in which are accurately part of the measurement. In such a cases, express the quantity using significant notations to find the significant zero. तो ये हमें उसकी लोकेशन पे डिपेंड करता है कि लोकेशन किस किस्म की है और किस तरह से हम उस किस तरह से क्या कर सकते हैं, उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। नो, अब हम चलते हैं, we move on exercise. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, estimate your age in second. अपनी उम्र को अपने सेकंड्स में बताना है। तो let's suppose my age is 15 year, age in days. देखिए 15 साल है तो तीन सौ पैंसठ इशारिया two five, three sixty five point two five ये डेज होते हैं एक साल के अंदर, तो ये हमारे पास डेज बन जाएंगे। और age is in hour 24 hours होते हैं, फिर उसको सेकंड मिनट में कर देंगे, फिर सेकंड में, और फिर इन्हीं सेकंड्स को हमने साइंटिफिक नोटेशन में लिख देंगे, तो ये हमारे पास क्या कहलाएगा, एज इन सेटिंग। बहुत ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको आ, आप लोग क्या कर लें, मेमोराइज कर लें, लर्न कर लें। और एक और question, what is mean by vernier constant. The difference between one main scale division is and one vernier division is called vernier constant. This is the minimum length which can be measured accurately with the help of the vernier scale. This is why it is also called the least count of the vernier caliper. क्या कहता है, ये डिफरेंस है मेन स्केल के डिवीजन के साथ वर्नियर स्केल के डिवीजन में जो डिफरेंस आ रहा है उसको वर्नियर कांस्टेंट कहते हैं। ये मिनिमम लेंथ है जो किसी भी चीज़ को एक्यूरेटली फाइंड करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, और इसको दूसरे अल्फाज में हम वर्नियर कैलिबर का लीस्ट काउंट भी कहते हैं। तो इसी के साथ ही हमारा ये chapter 1 कंप्लीट हुआ। chapter 1 के मुतालिक अगर किसी बच्चे का कोई क्वेश्चन है तो हमें दिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर ज्वाइन कर सकता है, हमें कमेंट कर सकता है। और फिर एक बार फिर आपसे कहते चलें, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, वीडियोस को लाइक भी करें और bell icon बटन को प्रेस भी करें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आपको मिल सके।